अक्सर जब भी हम फ़ोटोज़ को शूट करते हैं तो फोकस मोड को बहुत ज़्यादा ध्यान में रख के फ़ोटो शूट करना पड़ता है, अदरवाइज़ आपका जो फ़ोटो है या तो मोशन ब्लर या फिर डीफोकस हो सकता है। तो आज हम जानेंगे कि किस टाइप के फोकस मोड होते हैं और कहाँ पे हमें इनको यूज़ करना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं AF-S को, ऑटो फोकस सिंगल। कैनन की बात करें तो ONE SHORT के नाम से जाना जाता है। ये तब यूज़ किया जाता है जब आपको लगे कि यार आपका जो सब्जेक्ट है ना वो स्टिल है, वो एक जगह रुका हुआ है, कोई भी मूवमेंट नहीं कर रहा हो। ज़्यादातर Weddings में हम AF-S का ही यूज़ कर रहे होते हो, जहाँ पे हमें पता होता है कि हमारा जो सब्जेक्ट होता है पोस्ट कर रहा होता है, हम उनको बता भी देते हैं कि आप बिल्कुल मत हिलिएगा, तो आपका जो फ़ोटो होता है बहुत ज़्यादा स्टिल आता है, बिल्कुल मोशन नहीं आता। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं AF-C को। AF-C हम कब यूज़ करते हैं? कैनन में AI servo के नाम से जाना जाता है। AF-C को यूज़ करते हैं तब जब आपका सब्जेक्ट हो ना वो मूवमेंट में हो, तब इसका यूज़ करें। बट आई ऑटो फोकस में AF-C काम नहीं करता है। सबसे पहले मैंने इसको ऑफ किया, आई ऑटो फोकस को मैंने ऑफ किया, उसके बाद ही AF-C काम किया। यहाँ पे प्रैक्टिकल शेयर कर रहा हूँ कि किस तरह से AF-C काम करता है। अपने शटर बटन को जब आप हाफ प्रेस करके रखोगे ना, तब क्या करता है, आपके सब्जेक्ट को वो फॉलो करना शुरू कर देता है। एक और बार मैं आपके साथ प्रैक्टिकल शेयर करता हूँ। मैंने अपने सब्जेक्ट को वापस भेज दिया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे कैसे आप फॉलो कर सकते हैं, शटर बटन जो होता है कैमरे का, जैसे आप फोटो को क्लिक करते हैं जस्ट उसको हाफ प्रेस करके रखेंगे। अब क्या है, वो दूर से भाग के आएगा मेरा सब्जेक्ट, तो देखिए किस तरह से फॉलो करेगा। अभी मैंने हाफ प्रेस कर दिया है और मैं ब्रश मोड का यूज़ कर रहा हूँ। जैसे क्लोज आएगा मैं उसको फुल प्रेस कर दूंगा और आपके सामने जो फोटोज़ आएंगे वो स्टिल आएंगे, मोशन नहीं आएगा। बट आप ध्यान रखिएगा आपके सब्जेक्ट का स्पीड कितना है, उसी अकॉर्डिंग आप शटर स्पीड को भी मेंटेन कीजिएगा, तभी अदरवाइज़ फ़ोटोज़ आपको मोशन ब्लर आ सकता है। उसके बाद बात करते हैं हम मैनुअल फोकस का, MF का। MF का यूज़ बहुत ही अच्छा होता है जब आपको लगे कि मेरा फोकस पीछे नहीं जा रहा है, मैं किस टाइप से उसको फोकस पीछे ले जाऊं, आप हिल नहीं सकते, आपका सब्जेक्ट नहीं हिल सकता है। तो फोकस बैकग्राउंड में शिफ्ट करने के लिए लेंस में जो मैनुअल रिंग होता है फोकस का, उसको रोटेट कीजिए, ईजिली से आपका जो फोकस होगा वो बैकग्राउंड में शिफ्ट हो जाएगा। ये अच्छा ऑप्शन है। इसके बाद एक बेहतरीन मोड दिया हुआ है इसमें AFA auto focus auto. इसको कब यूज़ करना होता है दोस्तों? इसका यूज़ तब करते हैं जब आपका कैमरा किसी सब्जेक्ट को शूट कर रहा होता हो, आपका ना सब्जेक्ट एक जगह बैठा हुआ है, स्टिल है, मूवमेंट नहीं कर रहा, बट अचानक से वो हिल जाए, वो मूवमेंट कर जाए, तो यहाँ पे कैमरा कंफ्यूज ना हो। तो कैमरे में एक सेटिंग्स को बनाया गया है जो कि AF-S और AF-C का कॉम्बिनेशन है, जहाँ पे कैमरा दो तरह से काम करता है। जब आपका कैमरा लगे कि सामने जो आपका सब्जेक्ट वो स्टिल है, रुका हुआ है, तब वो AF-S को यूज़ करता है, और जब ऐसा लगे कि वो मूवमेंट करने वाला या कर रहा है तो वो कन्वर्ट हो जाता है AF-C में। तो यहाँ पे वो फोटोग्राफी शूट करके आपको एक स्टिल फोटोग्राफी देता है जहाँ पे कोई भी मोशन ब्लर नहीं होता है दोस्तों।
अब देखिए दोस्तों, Focus मोड का बहुत ही इंपॉर्टेंस रोल होता है। अगर आप इनको फोटोग्राफी में फॉलो नहीं करते हो, कहीं ना कहीं आपका जो फ़ोटोज़ होता है ना वो मोशन ब्लर आ सकता है, डीफोकस हो सकता है। तो Focus मोड का यूज़ ज़रूर करें अकॉर्डिंग कि आपका सब्जेक्ट रुका है, मूवमेंट में है, क्या करना चाह रहे हैं, क्या शूट करना चाह रहे हैं। अब मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि अगर आपका कैमरा किसी एरिया, एरिया Focus मोड का आप यूज़ करेंगे और आप उसको फॉलो करना चाहेंगे आप अपने सब्जेक्ट को, तो फॉलो नहीं होगा। इसका भी आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप अपने सब्जेक्ट को फॉलो करना चाह रहे हो, सी यूज़ करना चाह रहे हो, तो सर्कल्स में नहीं हो पाएगा। तो कोशिश करें आप ऑल एरिया एफ का यूज़ करें, तभी AF-C काम करेगा। और भी ज़्यादा टिप्स, इन्फॉर्मेशन, सेटिंग्स के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं।